हेलो बच्चों, हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री का chapter first NATIONALISM IN EUROPE। अब इसी सीरीज़ में आज हम पढ़ते हैं नेपोलियन के बारे में। नेपोलियन आपको पता था, आपने नाइन्थ में फ्रेंच रिवॉल्यूशन में पढ़ा था, अगर नहीं पढ़ा था, वैसे वहाँ पे थोड़ा सा ही है, ज़्यादा है भी नहीं। तो नेपोलियन आपने वहाँ पे पढ़ा था कि direct after the fail of directory rule, directory rule के फेल होने के बाद में नेपोलियन जो है वो आया था। नेपोलियन मिलिट्री डिक्टेटर था, मिलिट्री जनरल था, जो कि फ्रांस का रूलर बन गया था, डिक्टेटर बन गया था। तो यहाँ पे हम उसी के बारे में पढ़ेंगे। नेपोलियन जो था, नेपोलियन 1799 से 1815 तक उसने फ्रांस पे रूल किया। फ्रांस में अगर हम फ्रांस की बात करें तो डायरेक्टरी रूल के ख़त्म होने के बाद से लेके और 1815 तक, यानी 1799 से 1815 तक, 1815 में नेपोलियन को वाटरलू में हरा दिया था। तो 1815 तक नेपोलियन जो था वो उसने वो वहाँ का रूलर था। उसके बाद नेपोलियन जो था उसने एब्सोल्यूट पावर 1799 में गेन कर ली थी, यानी नेपोलियन जो था, नेपोलियन के पास पूरी पावर जो थी 1799 में आ गई थी। अब इसके बाद हम बात करेंगे नेपोलियनी कोड की। नेपोलियनी कोड जो थे या सिविल कोड ऑफ 1804, 1804 में नेपोलियन ने कुछ कोड बनाए जो कि उसके नियम कानून थे। यानी इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि नेपोलियन के जो लॉ थे, नेपोलियन ने जो लॉ बनाए थे फ्रांस के लिए, तो वो लॉ जो थे उसके बारे में हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। देखो बच्चों, ये क्वेश्चन ना फाइव मार्क्स का आता है बोर्ड में, तो इसलिए इसके पॉइंट्स जो है वो आपको क्लियर होने चाहिए। सबसे फर्स्ट पॉइंट है, उसने क्या किया था, equality before the law was establish. उसने लोगों को इक्वालिटी दी थी। जैसे कि आपको पता है फ्रांस में क्या था, फ्रांस में थ्री स्टेट थे और तीनों स्टेट में इक्वालिटी नहीं थी। तो उसने क्या किया, उसने ऐसे नियम कानून बनाए जिसके अकॉर्डिंग जो है लोगों को इक्वालिटी दी दी गई। उसके बाद राइट टू प्रॉपर्टी जो था उसको भी उसने सिक्योर किया, यानी कि लोगों लोगों को राइट टू प्रॉपर्टी जो था उसका राइट उसने आ, उसका अधिकार उसने दिया। इसके बाद उसने एडमिनिस्ट्रेटिव मीजर्स जो थे वो सिंपल सिंप्लीफाई किए, यानी कि जो उसने एडमिनिस्ट्रेशन था, यानी लॉ जो थे, एडमिनिस्ट्रेटिव जो रिफॉर्म्स थे, एडमिनिस्ट्रेटिव जो चीज़ें थी वो सब उसने सिंप्लीफाई कर दी, मतलब नियम कानून जो थे वो बिल्कुल क्लियर कर दिए उसने। उसके बाद उसने फ्यूडल सिस्टम को उसने पूरी तरह से ख़त्म कर दिया। फ्यूडल सिस्टम मतलब जैसे लैंडलॉर्ड होते थे, तो इस टाइप की चीज़ें जो थी वो उसने पूरी तरह से ख़त्म कर दी, क्योंकि उसने राइट टू प्रॉपर्टी जो था, राइट टू प्रॉपर्टी का राइट वो ले आया, जिसकी वजह से फ्यूडल सिस्टम जो था वो ख़त्म हो गया। उसके बाद पीजेंट्स जो थे उनको फ्री कर दिया उसने सर्फडम और मैनोरियल ड्यूज़ से, यानी कि पीजेंट्स के ऊपर जो ड्यूज़ लगा रखे थे या जो पीजेंट थे वो दूसरों के अंडर काम करते थे, तो उन सब चीज़ों से उसने पीजेंट्स को आज़ाद कर दिया। उसके बाद उसने गिल्ड रिस्ट्रिक्शंस जो था उसको भी रिमूव कर दिया। गिल्ड रिस्ट्रिक्शन मतलब जो सामान एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते थे तो उस पर जो रिस्ट्रिक्शंस लगा रखे थे उस रिस्ट्रिक्शंस को भी उसने हटा दिया। इसके अलावा उसने ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन सिस्टम को भी इम्प्रूव किया। जो ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन सिस्टम जो पहले से चला रहा था उसमें उसको भी उसने इम्प्रूव किया। अब देखो ये सारे जो उसके नेपोलियनिक कोड थे ये सब हम कह सकते हैं ये सब पॉजिटिव थे, लेकिन यहाँ पे जो एक नेपोलियनिक कोड है उसको हम नेगेटिव वे में भी ले सकते हैं। अब नेगेटिव वे में, नेगेटिव वे में क्या था, अब उसने बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस भी लगाए थे। जैसे देखो नेपोलियन ने क्या किया था, पॉलिटिकल फ्रीडम लोगों से ले ली थी। लोगों की जो पॉलिटिकल फ्रीडम थी, यानी लोग रूलर, रूलर को, लोग रूलर को चुनेंगे, लोग उसके खिलाफ बोलेंगे, लोग उसके जो रूल्स रेगुलेशन है, लोगों का उसमें पार्टिसिपेशन जो है पॉलिटिकल में, तो उसने इन सब चीज़ों को हटा दिया। इसके बाद उसने क्या किया, टैक्सेस को इंक्रीज़ किया। लोगों के ऊपर टैक्सेस बहुत सारे नए नए टैक्सेस जो थे वो इम्पोज किए। इसके अलावा सेंसरशिप भी उसने इम्पोज कर दी, मीडिया पे, न्यूज़पेपर पे, हर चीज़ पे उसने सेंसरशिप लगा दी। और एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी उसने की, उसने क्या किया, people to join French army, ज़बरदस्ती लोगों को फ्रेंच आर्मी ज्वाइन करने के लिए उसने मजबूर किया, यानी लोगों को ज़बरदस्ती पकड़ पकड़ के वो फ्रेंच आर्मी में ज्वाइन कराता था। तो ये थे आपके नेपोलियनिक कोड। I hope बच्चों समझ में आए होंगे। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आप इसको नोट्स बना के लिख सकते हो। Thank you, bye bye.